क्या आप जानते हैं कि हर बार जब भी संगीतज्ञ अपने वाद्य यंत्र उठाते हैं तो उनके सारे मस्तिष्क में आतिशबाजी होने लगती है? बाहर से वे शांत और केंद्रित होकर संगीत को पढ़ते हुए और सटीक तथा आवश्यक गतिविधियाँ करते दिख सकते हैं, लेकिन उनके मस्तिष्क के भीतर पार्टी चल रही होती है। हम ये कैसे जानते हैं? पिछले कुछ दशकों में न्यूरोसाइंटिस्ट्स ने ये समझने में बहुत बड़ी सफलता प्राप्त की है कि हमारे मस्तिष्क कैसे काम करते हैं, जिसे मॉनिटर करने के लिए उन्होंने एफएमआरआई और पीईटी स्कैनरों जैसे यंत्रों का इस्तेमाल किया है। जब लोगों को इन मशीनों से कनेक्ट किया जाता है, तब पढ़ने या गणित की समस्याएँ हल करते समय मस्तिष्क से संबंधित क्षेत्रों में गतिविधि देखी जा सकती है। लेकिन जब शोधकर्ताओं ने सहभागियों से संगीत सुनने को कहा तो उन्हें आतिशबाजी दिखाई दी। जब वे ध्वनि को प्रोसेस करते समय राग और लय जैसे तत्वों को समझ रहे थे और एकीकृत संगीत अनुभव के रूप में उनको वापस साथ में रख रहे थे, तब उनके मस्तिष्क के अनेक क्षेत्र एक साथ प्रकाशित हो रहे थे। और हमारा मस्तिष्क ये सारा काम जब हम पहली बार संगीत सुनते हैं और जब हमारे पाँव संगीत के साथ टैप करने लगते हैं, उस बीच एक छोटे से पल में कर लेता है। पर जब वैज्ञानिकों ने संगीत सुनने वालों के दिमाग की बजाय संगीतज्ञों के मस्तिष्क को देखा तो छोटी सी फुलझड़ियाँ उत्सव में बदल गईं। पता चला कि जबकि संगीत को सुनने से मस्तिष्क कुछ दिलचस्प गतिविधियों में शामिल हो जाता है, लेकिन संगीत बजाना मस्तिष्क के लिए पूरी कसरत के बराबर है। न्यूरोसाइंटिस्ट्स ने मस्तिष्क के अनेक क्षेत्र प्रकाशित होते देखे और जब विभिन्न जानकारी को पेचीदा, परस्पर संबंधित और आश्चर्यजनक रूप से तेज अनुक्रमों में एक साथ प्रोसेस किया गया, लेकिन संगीत बनाने के बारे में ऐसा क्या है जिससे मस्तिष्क प्रकाशित होता है? शोध अभी भी काफी नया है, लेकिन न्यूरोसाइंटिस्ट्स के पास इसके बारे में अच्छा आइडिया है। संगीत वाद्य को बजाने से मस्तिष्क का हर क्षेत्र, खास तौर से दृश्य, श्रवण और मोटर कॉर्टेक्स लगभग एक साथ लिप्त हो जाते हैं। किसी भी अन्य कसरत की तरह संगीत बजाने में अनुशासित संरचित अभ्यास मस्तिष्क के प्रकार्यों को सशक्त बनाता है, ताकि हम उस शक्ति को अन्य गतिविधियों में लगा सकें। संगीत सुनने और उसे बजाने के बीच सबसे स्पष्ट अंतर ये है कि बजाने के लिए बारीक मोटर कौशलों की जरूरत होती है, जिन्हें मस्तिष्क के दोनों गोलार्धों में नियंत्रित किया जाता है। ये भाषाई और गणितीय सटीकता को भी संयोजित करता है, जिनमें बायां गोलार्ध अधिक शामिल होता है, जबकि उपन्यास और रचनात्मक सामग्री का नियंत्रण दायां गोलार्ध करता है। इन कारणों से संगीत बजाने पर मस्तिष्क के कॉर्पस कैलोजम में मात्रा और गतिविधि को बढ़ते देखा गया है, जो दोनों गोलार्धों के बीच का सेतु है, जिसके माध्यम से मस्तिष्क के पार संदेश तेजी से और अधिक विविध मार्गों से जा पाते हैं। इससे संगीतज्ञ समस्याओं को शैक्षिक और सामाजिक परिवेश में अधिक प्रभावी और सृजनशील ढंग से हल कर सकते हैं।
क्योंकि संगीत बनाने में उसकी भावनात्मक सामग्री और संदेश के निर्माण और समझ की भी जरूरत होती है, संगीतज्ञों में अक्सर उच्च स्तर के निष्पादक प्रकार्य होते हैं। आपस में जुड़े कार्यों की एक ऐसी श्रेणी जिसमें योजना बनाना, रणनीति का निर्माण करना और बारीकियों पर ध्यान देना शामिल है और संज्ञानात्मक और भावनात्मक दोनों पहलुओं का एक साथ विश्लेषण करने की आवश्यकता होती है। इस क्षमता का असर हमारी स्मरण शक्ति के काम करने के तरीके पर भी पड़ता है और वास्तव में यादों को अधिक तेजी और कुशलता से बनाने, संग्रहित करने और पुनर्प्राप्ति करने के लिए संगीतकार उन्नत स्मृति कार्यों का प्रदर्शन करते हैं। अध्ययनों से पता चला है कि संगीतज्ञ अपने अत्यंत कनेक्टेड मस्तिष्क का उपयोग प्रत्येक याददाश्त को अनेक टैग देने के लिए करते हैं, जैसे कि अवधारणात्मक टैग, भावनात्मक टैग, ऑडियो टैग और संदर्भ टैग, एक अच्छे इंटरनेट सर्च इंजन की तरह। हमें कैसे पता चलता है कि ये सभी लाभ खेल या पेंटिंग के विपरीत संगीत के लिए अद्वितीय हैं? या क्या ऐसा हो सकता है कि संगीत को चुनने वाले लोग पहले से ही होशियार होते हैं? न्यूरोसाइंटिस्ट इन मुद्दों का अध्ययन कर चुके हैं, पर अब तक उन्हें यही पता चला है कि संगीत वाद्य बजाना सीखने के कलात्मक और आकर्षक पहलू अध्ययन की गई किसी भी अन्य गतिविधि जिनमें अनेक कलाएं शामिल हैं से अलग होते हैं। और प्रतिभागियों के कई यादृच्छिकृत अध्ययन जिन्होंने शुरुआत में संज्ञानात्मक प्रकार्य और न्यूरल प्रोसेसिंग के समान स्तर दिखाए में पाया गया है कि जिन लोगों ने कुछ समय तक संगीत सीखा था, उन्होंने दूसरों की तुलना में अनेक मस्तिष्क क्षेत्रों में सुधार दर्शाया था। संगीत बजाने के मानसिक लाभों के बारे में इस हालिया शोध ने मानसिक प्रकार्य की हमारी समझ को बढ़ाया है, जिससे आंतरिक लय और पेचीदा परस्पर क्रिया का खुलासा हुआ, जो हमारे मस्तिष्क के अद्भुत ऑर्केस्ट्रा का निर्माण करते हैं। अगर आप दिमाग लड़ाना पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हर हफ्ते कुछ नया सीखें।